तो हेलो फ्रेंट वेल्कम तो माई यूटूब चैनल तो कैसा आप सब तो फ्रेंट्स आज का जो वीडियो उसमें मैं आपसे बात करने वालो आरसी से रिलेटेड मीन्स जो आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता है आपके जो वीकल का वो टू विलर हो या फोर विलर उससे related जो आपके doubts है वो मैं इस वीडियो के अंदर clear करने वाला हूँ सबसे पहला जो आपका Doubt यह होता है कि जो आरसी की validity होती है यानि जो उसका time period होता है یानि कित्ते सार के लिए वो valid है वो कित्ते year का होता है यह सब चीज़े काफी सारे लोगों को नहीं पता है तो ये प्रिविएस मतलब पहले के सब्सक्राइबर हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करना वह फ्रेंट बिन टाइम आज करके आज का वीडियो श्टार्ट करते हैं पंदरा साल उसकी वैलिडिटी होती है, क्या ये हर एक वहिकल के साथ है, पैट्रोल, डीजल, हर एक, या फिर टू विलर, फोर विलर, तो ऐसा देखो नहीं है, देखो जो भी में एक पैट्रोल और डीजल के आपको हिसाब से मैं बता देता हूँ या, वो चाहे टू विलर हो या फोर विलर हो, तो जो भी है पहला जो पैट्रोल की जो वैलिडिटी होती है, वो ये होती है 15 साल, जब भी आपके जो भी गाड़ी है, जो डेट को रजिस्टर्ड हुई है, आज के डेट से 15 साल पैट्रोल गाड़ी की 15 साल की वैलिडिटी होती है, यानि 15 साल आपको को आज के डेट में पर्चेस कर रहे हो तो उसकी जो वैलिडिटी वो 15 साल नहीं होती है उसकी जो वैलिडिटी वो होती है 10 साल डीजल कोई भी गाड़ी हो उसकी जो डीजल अगर वाली गाड़ी है तो उसकी 10 साल वैलिडिटी होती है ना के 15 साल डीजल जो है उसकी 10 साल और जो validity होती है तो यही कुछ है petrol जो है वो 15 साल की उसकी validity होती है और जो diesel vehicle है उसके अंदर जो होती है वो 10 साल की validity होती है अब ये बात हो गई कि इसकी validity डीजल की और petrol की अब ये बात करते है कि अगर validity खतम हो जाए तो क्या हम इसे बढ़ा सकते है या यह expire हो जाती है तो अब इसके बारे में आपको बात कर तो यह आपका second doubt है तो एक चीज़ में आपको यह बता दू अगर आपकी RC की validity खतम हो जाए तो आप इसे renew करा सकते हो क्या renew यह 15 साल और हो जाएंगी यह 10 साल और हो जाएंगी तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है जो भी इसकी validity है वो 5 years बनाई गई है वो चाहे petrol हो यह diesel हो तो आपकी जो diesel गाड़ी है उसकी 10 साल की validity है अगर वो expire कर जाए तो आप उसे और 5 साल extend कर सकते हो यहने 15 साल आप चला सकते हो अब दूसरा यह है पैटरोल जो गाड़ी उसमें भी 5 साल बढ़ेंगा उसकी 15 साल की validity थी तो आप उसे 5 साल बढ़ा के 20 साल कर सकते हो यहने आप 20 साल एक पैटरोल वीकल को चला सकते हो और 15 साल एक डीजल वीकल को renew करा कर तो यही कुछ 5-5 साल है जो आपके वीकल के अंदर आपके लिए create कर दूँगा और आपको बता दूँगा तो यही कुछ आपके doubt थे कित्ती इसकी validity होती है और अगर यह expire हो जाए तो क्या मतलब कित्ते साल तक हम इसे और बढ़ा सकते है और अगर आप 5 साल accident कराए भी तो यह normally नहीं होता है कुछ आपके गाड़ी का जो है inspection किया जाता है कि आपके गाड़ी की condition कैसी है अगर बहुत ही worst condition है बहुत खराब है तो ऐसे में हो सकता है कि आपका जो registration है वो और ना बढ़ाया जाए वहाँ आपके जो application है वो reject कर दिया जाए बट अगर अगर आपकी condition खराब है तो वहाँ आपको extend नहीं करेंगे अगर petrol वी कले तो आपकी 15 साल चलेंगी और diesel है तो 10 साली यह condition के उपर भी depend करता है क्योंकि जब आप registration की apply करते हो तो वहाँ कुछ inspection होते inspection officers होते हैं तो आपकी गाड़ी को inspect करते हैं इसके उपर मैं एक separate video बनाऊँगा और आपको सभी को अच्छे से detail में बताऊँगा आशा करते हो आपको यह सब चीज़ा अच्छे से समझ गयोंगे RC से related और भी कोई doubt है तो आप comment करो मैं आपको comment के थुरू भी देने की कोशिश करूँगा और इसके पर अगर हो सके तो separate video भी हम बनाएंगे आज के लिए इतना ही मिलते हों नेक्स वीडियो में जब तक के लिए good bye